सेलोट मैं रवीराटोर स्वागत रता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल में तो फ्रेंट्स आज आप देख रहे हैं हमारी विडियो नंबर हंड्रेट इसे के साथ हमारी चैनल पर पूरी वीडियो कम्प्लिट हो चुकि और यह वह सो वीडियो हैं जो मैंने आपके लिए बनाएं वैसे तो वीडियो थोड़ी ज्यादा है लेकिन यह सो वीडियो वह हैं जो मैंने आपकी हेल्प के लिए और टेक्निकल वीडियो बनाई हैं आपके लिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि थमनेल में जो लिखा हुआ है 30 सेकेंड तो 30 सेकेंड जो आपको अपने मुबाइल पर काम करना है जैसे कि मेरी वीडियो तो मिन्टों में बन रहे हैं इसमें कुछ मिनिट लगेंगे बनाने में आपको बताना और समझा पूरा टाइम लेगा लेकिन जो 30 सेकेंड होंगे वाकई में वह 30 सेकेंड होंगे जिसमें आप आपने गूगल क्रोम का डेक्स्टोप वर्जन में यूटूब को स्टार्ट करेंगे तो चलिए फटापट से वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और चलते हैं अपने मोबाइल क तो चलिए फ्रेंट वीडियो को स्टार्ट करते हैं फटापट से आपको बता देते हैं वो क्या तरिका डेक्स्टोप वर्जन यूटूब ओपन करने का गुगल क्लिक किया यहां पर हमें लिखना यूटूब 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 हमने लिख दिया इसका आपको यहां से आपको डेक्स्टोप साइट पर क्लिक करना है यह हमने क्लिक किया यहां पर सारी पोजेशन ठीक होती है लेकिन क्या तो है जैसे हम यूटूब पर यहां पर क्लिक करते हैं तो हमें बाइडिफाल क्लिक करना है यहां पर लिखा तो इस पर आप क्लिक करते हैं तो यहां पर आपको यूटुब का desktop साइड है वह उपन हो जाती हैं यहां से आपको साइनिन कर लेना और अपने YouTube को आगे आप केसे यूज़ करना चाहते है उस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं तो बड़ा ही आसान था यह सॉल्व करना मैंने आपको बता दिया है चलिए आगे बढ़ते हैं तो देखा आपने इस तरीके से आप अपने गूगल क्रोम के डेक्स्टोप वर्जन में यूटूब को चला सकते मिल्कुल आसानी तरीके से जिसका आप सुच रहे थे कि यूटूब यहां से रिडारेक्ट क को गूगल क्रोम में चलाने में काफी दिखकत का सामना होने करना होता है तो यह मैंने सोलेशन आपको दे दिया बिल्कुल आप अपने मुवाइल के गूगल क्रोम में यूटूब को स्टार्ट कर सकते हैं इस तरीके से वह भी डेक्स्टोप वर्जन में तो फिलाल आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में बाई